मेरे प्रिय विद्यार्थी, आप सबको पुनः GURUDRON CHEMISTRY CLASSES में स्वागत है। जैसा कि मैं आप लोगों को बता दूं, लेक्चर नंबर सिक्स में मैंने आप लोग को, अ, बताया था एंटी मार्कोनिकॉफ, फाइव में आप लोगों को मैंने मार्कोनिकॉफ का रूल बताया था। वो सभी मेथड जो थे क्या थे, अल्काइल हैलाइड बनाने की विधियां थी। अल्काइल हैलाइड बनाने की विधियां एक बार मैं रिकॉल इसमें कर लेता हूं लेक्चर सेवन में, ठीक है। पहली बात, एल्केन को हैलाइड में चेंज करने के लिए आप लोग हेलोजिनेशन रिएक्शन लगाए थे। दूसरी बात, आपने पढ़ा था कि एल्कोहल को तीन मेथड से आप अल्काइल हैलाइड में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यानी एल्कोहल को पहला Z N C L two के प्रेजेंस में एच सी एल से रिएक्शन कराए थे तो हम लोगों को मिला था क्या चीज, अल्काइल हैलाइड। अल्काइल हम क्या, फिर उसके बाद बताएं आप लोगों को कि एल्कोहल को जब S O C L two से रिएक्शन हम लोग कराए थे तभी हम लोग को मिला था अल्काइल हैलाइड। और अगला एक और मिला था पी सी एल फाइव से रिएक्शन कराए थे, यानी एल्कोहल को तो मिला था अल्काइल हैलाइड। और एक मिला था आप लोग को सिमेट्रिकल एल्कीन के लिए मैं यानी इथीन को डायरेक्टली लेकर के एच सी एल से रिएक्शन कराया था, तभी वहां हम लोग को अल्काइल हैलाइड मिला था। बॉन्ड ब्रेक कर गया था और दोनों एटम पर, दोनों कार्बन एटम पर एक हाइड्रोजन एक पर क्लोरीन जाकर ऐड हो गया था। अगली बात, ये सारी चेंज करने वाली बात हो रही है। अब एल्कीन बनाने की विधि थी ये। फिर उसके बाद अनसिमेट्रिकल के लिए दो रूल अपनाए, जिसे एक मिला प्राइमरी और दूसरा मिला सेकेंडरी। आप लोगों को मार्कोनिकॉफ का रूल दिया था primary alkyl halide, sorry secondary alkyl halide, और एंटी मार्कोनिकॉफ जो दिया था वो प्राइमरी अल्काइल हैलाइड। फिर से एक बार मार्कोनिकॉफ का रूल हम लोग को दिया था क्या चीज, सेकेंडरी अल्काइल हैलाइड, और एंटी मार्कोनिकॉफ क्या दिया था, प्राइमरी अल्काइल हैलाइड। अब हम लोग ये पढ़ने जा रहे हैं कि अल्काइल हैलाइड से क्या-क्या बनाया जा सकता है। तो अल्काइल हैलाइड से एल्कोहल बनेगा, अल्काइल हैलाइड से साइनाइड बनेगा, अल्काइल हैलाइड से एमीन बनेगा, प्राथमिक द्वितीयक तृतीयक तीनों, अल्काइल हैलाइड से नाइट्रो एल्केन बनेगा, अल्काइल हैलाइड से आइसोसाइनाइड बनेगा। यानी इतना आज रिएक्शन आप लोग को मैं बता, बताने जा रहा हूं। और एक बात है, अल्काइल हैलाइड से हम लोग क्या करेंगे, यानी अल्काइल हैलाइड में दो कौन कौन, तो हम लोग लेकर चलेंगे अल्काइल क्लोराइड और अल्काइल ब्रोमाइड को अल्काइल आयोडाइड में बदलेंगे। क्यों? क्योंकि अल्काइल आयोडाइड से हम लोग डायरेक्ट एल्केन प्राप्त कर सकते हैं, यानी हैलोजन से डायरेक्ट एल्केन प्राप्त कर सकते हैं।
मेरी बात समझ में आ गई होगी। और इसी चीज को मैं लेकर आप लोग को समझाने का प्रयत्न कर रहा हूं। मेरी बात को ध्यान से आप लोग यदि सुने तो अवश्य आप लोगों को समझ में क्लियर आएगी। क्लियर है? ये हम चलते हैं लेक्चर नंबर सेवन की ओर। लेकिन हेडलाइन क्या है? हेडलाइन ये है मुन्ना कि अल्काइल हैलाइड से अन्य यौगिकों का निर्माण, formation of another organic compound by alkyl halide. बात समझ गए होंगे। पहले हेडलाइन बनाता हूं और एक एक करके रूल पढ़ेंगे। लेक्चर नंबर ये है सेवन, रूल नंबर कितना है? थर्ड। और ये रूल नंबर थर्ड में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या चीज? हैलोजन से अन्य यौगिक बनाने का रूल, हैलोजन से अन्य यौगिक बनाने का रूल। ठीक है, तो ये है रूल नंबर आपका क्या है? ये रूल नंबर आपका थर्ड हो गया, रूल नंबर थर्ड है। इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या चीज, सबसे बड़ी बात ये है, तो लिखेंगे क्या चीज, अल्काइल हैलाइड से, अल्काइल हैलाइड से अन्य यौगिकों का का निर्माण या बनना, बातें के चीज है, निर्माण करना या बनाना, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ, यहां लिख देता हूं formation of another compound by alkyl halide, by alkyl halide. Number एक, नंबर एक, पहला रूल स्ट्रक्चर दे रहा हूं। पहला रूल क्या चीज है, स्ट्रक्चर इसका देखिए, पहला है क्या चीज ये जानिए पहले, ठीक है। यानी किससे भाई, तो लिखते हैं एल्कोहल, एल्कोहल का निर्माण, अल्कोहल का निर्माण अल्काइल हैलाइड से, यानी कि अल्काइल हैलाइड से। देख लीजिए जरा, देखिएगा गौर से, ध्यान से देखें आप लोग, आप लोगों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए चौक ले लिया मैंने, देखिए आप लोग अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं formation of alcohol by alkyl halide, लिख सकते हैं formation, formation of alcohol by alkyl halide. चलिए भी लिख दिया, ठीक है। वहां है लिखा हूं क्या चीज, कुछ नहीं है, formation of alkyl halide, sorry formation of alcohol by alkyl halide. Alkyl halide से एल्कोहल का निर्माण कैसे करेंगे, ठीक है। पहले स्ट्रक्चर देखिएगा, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर इसका ये कहता है, देखिए यही ना है R O R X alkyl halide, ये रिएक्शन करेगा आपको किससे, के ओ एच से, के ओ एच से रिएक्शन करेगा, लेकिन कब, एकवा, एक्यू का मतलब एकवा, एकवा का मतलब जलीय के ओ एच होना चाहिए, ठीक है। तो जलीय के ओ एच जब होगा तो देखिए यहां से ये एक्स को कट कीजिए और यहां से के को कट कीजिए, यहां से निकल गया के एक्स, और ये दोनों जाकर के जुड़ेगा तो हो गया क्या चीज, R O H plus K X. आप लोग देख रहे होंगे, ध्यान दीजिएगा, आर को अल्काइल कहते हैं, methyl, ethyl, propyl, butyl, pentyl, hexyl, heptyl कोई भी हो सकता है, और ओ एच का मतलब होता है अल्कोहल। एग्जाम्पल लेकर क्यों ना दिखाएं, जरा देखिए एग्जाम्पल से बात करें हम। देखिए ये है आपका मिथाइल क्लोराइड, ठीक है, ये कंपाउंड मिलेगा, आप लोग घबराइएगा मत इससे, ठीक है। और मैं ले लिया के ओ एच, वो भी कैसा भाई, एक अल्कोहलिक मत कीजिएगा, अल्कोहलिक करने पर सारी गड़बड़ हो जाएगी, कहानी डबल बॉन्ड में बदल जाता है, ठीक है। तो ये देखिएगा यहां से ये क्या हुआ, ये कट हुआ, ये कट के निकाल लीजिए, और ये और ये साहब जुट गए तो C H three O H हो गया और के सी एल बाहर निकल गया। अब नाम लिखा जाए तो लिखेंगे क्लोरोमीथेन, क्लोरोमीथेन, Methane. Change will be methyl alcohol. नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे मुन्ना। मैं यही कहूंगा आप लोगों से, या इसी को मेथेनॉल कहा जाता है, इसी को वुड एल्कोहल कहा जाता है। यहां लिख देता हूं, देखिए W double O D alcohol. क्यों? क्योंकि ये एल्कोहल लकड़ी से प्राप्त किया जाता है, लकड़ी के, है ना, यानी श्रवण से प्राप्त किया जाता है। ये अगर मानव यूज करेगा तो या तो अंधा हो जाएगा, नहीं तो क्या होगा, डेथ कर जाएगा। ठीक है, चलिए समझ गए होंगे। एक और एग्जाम्पल देता हूं आप लोगों को। अब मान लीजिए इसके जगह पे मैं रख रहा हूं दूसरा एग्जाम्पल में C H three bond C H two bond C L. C L ना लेकर लीजिए ना, मैं बी आर को इस्तेमाल कर लेता हूं। कहोगे सर खाली सी एल सी एल इस्तेमाल कर रहे हो क्यों, ऐसे। और यहां रहेगा ए क्यू, ए मुन्ना ए क्यू लिखना एकवा, या तो लिखना जलिए, ठीक है। और चेंज विल बी, देखो ये दोनों निकल गए साहब, ठीक है। जब ये निकल गए तो ये घेरने की जरूरत नहीं होगी, हम लोग घेरेंगे नहीं, दिखाने के लिए घेरा हूं, बट कन्वर्जन बनाएंगे तो घेरेंगे नहीं, डायरेक्टली इसमें से निकाल देंगे केवल, ठीक है। समझ गए मेरे बात को। अब ये बन गया C H three bond C H two bond O H, अब बॉन्ड निकल गया के बी आर. इसका नाम क्या है भाई? इसका नाम है ब्रोमोइथेन। आईयूपीएसी नेम क्या होगा? ब्रोमोइथेन या ethyl bromide. Change will be किसमें? इथाइल एल्कोहल, इथाइल एल्कोहल यानी एल्कोहल, इथाइल एल्कोहल, या इसी को बोलते हैं मुन्ना एथेनॉल, इसी को बोलते हैं grain alcohol, G R A I N grain alcohol, alcohol. इसी को हम लोग कहते हैं क्या चीज? अगर ये अंठानवे परसेंट शुद्ध हो जाएगा, अंठानवे परसेंट अगर प्योर होगा, यानी अंठानवे परसेंट इथाइल एल्कोहल दो परसेंट जल होगा, तो ये कहलाता है एस्प्रीट, एस्प्रीट, समझ गए। और याद करेंगे इसी को हम लोग मदिरा या शराब भी कहते हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट ले ले मुन्ना। पहला रूल हो गया। ये कब लागू होगा? जब अल्काइल हैलाइड से हैलोजन बना, यदि एल्कोहल बनाना होगा तब यूज करेंगे। अब कोई कह देगा क्या होता है जब, question ऐसे भी कर सकता है, क्या होता है जब अल्काइल हैलाइड जलीय KOH से अभिक्रिया करता है, तो डायरेक्ट उत्तर देंगे अल्कोहल बनता है। क्या बनता मुन्ना? अल्कोहल बनता है। समझ में आगे क्या क्या बनता है? अल्कोहल बनता है। क्लियर हो गई? तो वही बोलेंगे कि जब अल्काइल हैलाइड जलीय KOH से अभिक्रिया करता है तो अल्कोहल देता है। When, when alkyl halide reacts with aqua KOH, ठीक है, क्या करेगा, gives, gives to alcohol. Clear हो गया मुन्ना? चलो स्क्रीनशॉट ले लो, अगला बात करता हूं, ठीक है, देखना जरा। अब मैं बात करने चल रहा हूं जरा अगला फॉर्मेशन के लिए। अब हम लोग पढ़ते हैं अगला फॉर्मेशन में देखते हैं क्या होता है, जरा गौर करना, देखना। अल्कोहल पढ़ लिए हम लोग, यानी हम लोग एल्केन से भी अब अल्कोहल बना सकते हैं। मेथड्स हम लोग के पास आ गया। एल्केन को हैलाइड में चेंज करेंगे और हैलाइड में चेंज करने के बाद ये रूल लगा देंगे तो अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। चलते हैं आगे बात करते हैं। अगला हम लोग पढ़ते हैं क्या चीज, जरा ध्यान दीजिएगा, एक और चीज, यानी ये चीजें ध्यान रखिए क्या चीज करने जा रहा हूं, देखिए, ठीक ना। देखिए अब यहां अल्काइल हैलाइड से ही अल्काइल हैलाइड उसको नीचे डाल देंगे, पहले ये देखिएगा। देखिए एक चीज और मुन्ना, अब रूल नंबर आपका यहां पर यानी रूल नंबर थर्ड में, यानी तीसरा आपका नियम, ती-, दूसरा, माफ कीजिएगा दूसरा है, ये क्या है, अब हम लोग जरा पढ़ते हैं। हम लोग पढ़ते हैं क्या चीज, फॉर्मेशन, यानी मतलब, अ, नाइट्रो एल्केन, नाइट्रो अल्केन पढ़े होंगे नाइट्रो एल्केन के बारे में, जरा याद करें। सी एच थ्री ए ग्रुप मैं पढ़ा चुका हूं, एन ओ टू वाले को नाइट्रो कहा जाता है, नाइट्रोमीथेन है ये, ठीक है। और क्या है, नाइट्रो एल्केन का निर्माण, बस अब लिखेंगे, अब नहीं लिखूंगा किससे, क्यों, क्योंकि ऊपर में देख रहे हैं अल्काइल हैलाइड से, ठीक है। तो डायरेक्ट लिखते हैं formation of, formation of nitro alkane, किससे भाई, तो समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है। देखिए जरा, इसकी भी स्ट्रक्चर वही होगी, ध्यान दीजिएगा, स्ट्रक्चर बहुत घबराने की जरूरत नहीं है, देखते जाइएगा, कुछ करना नहीं है मुन्ना, एक शॉर्ट सी बातें करेंगे आप लोगों से, एक छोटी सी बातें करेंगे और बनकर ये आप लोग को आसानी से ये तैयार हो जाएगा। जरा मेरी बात को गौर से देखना, कुछ नहीं करना है, बस जलीय एल्कोहलिक AgNO3 से रिएक्शन कराना है। इसकी स्ट्रक्चर देखिए आप लोग पहले क्या होएगा, स्ट्रक्चर जरा देखें। देखिए आर एक्स अल्काइल हैलाइड, इसी का नाम है alkyl halide, alkyl halide plus ये क्या है? आर एक्स अल्काइल हैलाइड। ये करेगा ए जी एन ओ टू से रिएक्शन, लेकिन कब बोलिए, कब करेगा भाई? तो ये होगा एल्कोहलिक को भी, कैसा एल्कोहलिक? जलीय। क्या होगा? जलीय एल्कोहलिक होगा। एक मतलब एल्कोहल के साथ में जल होगा। एक बात याद रखेंगे, एल्कोहलिक का मतलब क्या होता है ये जान ले। जल यानी मतलब एल्कोहलिक, ए एल सी का मतलब होता है एल्कोहल उसमें है, समझ रहे हैं ना, एल्कोहल के उपस्थिति में, समझ रहे हैं। तो अल्कोहल ना लिख करके ए एल सी लिख देंगे, आप बिंदु डाल देंगे तो समझने वाला समझ जाएगा कि ये अल्कोहलिक मीडियम है। जैसे जल एक्वा को हम लोग ए क्यू लिखे थे, ठीक है। अब देखो मुन्ना, यहां से ये कट्टा मारोगे, ये कट्टा मार दो यहां से, ये कट जाएगा, ठीक है। तो देखो आर इसमें एन ओ टू जुट गया, एन ओ टू जुट गया, निकल गया ए जी एक्स। बाय एग्जाम्पल बात करते हैं, अब एग्जाम्पल देख लिया जाए। जैसे C H three C L plus A G A G N O two क्या रहेगा भाई? तो जलीय रहेगा, एच टू ओ भी लिख सकते थे, जलीय ए एल सी, जलीय एल्कोहलिक मीडियम में जब ये कराएंगे तो ये कट कर निकल जाएगा और बन जाएगा C H three, C H three bond N O two, इसी को और निकल जाएगा ए जी सी एल बाहर निकल जाएगा सफेद अवक्षेप के रूप में। क्लियर है? तो नाम इसका था methyl, methyl chloride, methyl chloride change will be, methyl chloride change will be किसमें? नाइट्रोमीथेन, नाइट्रोमेथेन। एक और एग्जांपल उठा लीजिए, यानी मतलब ये हुआ अल्काइल हैलाइड से नाइट्रोएल्केन हम लोग बना सकते हैं। जरा गौर करेंगे, देखिए फिर क्या होएगा। जैसे मान लीजिए C two H five I ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए। और इसको हम क्या करता हूँ, तुरंत ए जी एन ओ टू से रिएक्शन करूंगा, बट किसके प्रेजेंस में, तो जलीय, यानी चलिए एच टू ओ लिख देते हैं, जलीय A L C alcoholic medium, जलीय एल्कोहलिक मीडियम यानी अल्कोहलीय, अल्कोहलीय मीडियम में जब रिएक्शन करा तो ये आई और ए जी कट गया मेरे बंधु। ऐसे लिखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली हम लोग निकाल देंगे निकलने वाले को। ये दोनों निकल गया हैलाइड और ए जी क्या होएगा, निकल गया, निकला तो बन गया C two H five N O two और निकल गया ए जी आई। इसका नाम क्या है? इसका नाम है इथाइल आयोडाइड या आयोडोएथेन। आईयूपीएसी होगा iodoethane, iodoethane. Change will be, इसका नाम क्या है मुन्ना?
तो नाइट्रो, नाइट्रोएथेन, नाइट्रोएथेन। देखो मुन्ना, मैं एक चीज जरूर परामर्श दूंगा आप लोगों को कि आप लोग इसको कन्वर्जन को पढ़ने से पहले सबसे पहली बात ये गौर करेंगे क्या चीज, कि आप लोगों को नामकरण पढ़ना पड़ेगा, जो कि मैं नामकरण का वीडियो डाल चुका हूं। ले लीजिए स्क्रीनशॉट, पहले ले लिए होंगे, चलिए ठीक है। तो नामकरण पढ़ना बहुत ज़रूरी होगा, नामकरण पढ़ना ही पड़ेगा आप लोगों को। यदि नामकरण नहीं पढ़ेंगे तो समझ जाइए कि आप लोगों को क्लियरली समझ में नहीं आएगी। क्लियर? चलिए।